aam aadmi party और Congress जो इंडिया गठबंधन के तहत लोकसभा चुनाव के दौरान एक दूसरे के प्रत्याशियों के लिए चुनाव प्रचार कर रही थी, बीजेपी को हराने के लिए दोनों ही पार्टियों ने साथ मिलकर हर मुमकिन कोशिश की। अब वहीं इंडिया गठबंधन की अपनी साथी पार्टी Congress पर गंभीर आरोप लगा रही है। नमस्कार, मैं शेख जोया, आप देख रहे हैं The Nagari News. दरअसल aam aadmi party नेता अनुराग ढांडा ने हरियाणा में गठबंधन की हार को लेकर Congress के कुछ वरिष्ठ नेताओं पर सवाल खड़े किए हैं। उन्होंने आरोप लगाया कि राज्य में aam aadmi party की हत्या करने की साजिश रची गई है। aam aadmi party ने दिल्ली और हरियाणा में Congress के साथ गठबंधन कर चुनाव लड़ा था। हरियाणा में aam aadmi party के खाते में 10 सीटों में से सिर्फ कुरुक्षेत्र सीट आई थी और वो वहां से भी हार गई। वहीं Congress 5 सीटें जीती है। इस पर aam aadmi party के हरियाणा प्रदेश के वरिष्ठ उपाध्यक्ष अनुराग ढांडा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि कुछ ताकतों ने कोशिश की हरियाणा की राजनीति में नवजीवन लेकर आई aam aadmi party की भ्रूण हत्या कर दी जाए। उनको पता था कि अगर कुरुक्षेत्र की सीट aam aadmi party जीत जाएगी तो उसके बाद ऐसा तूफान आएगा जिसमें पुराने राजनीतिक दल उड़ जाएंगे। आपकी हत्या की साजिश की गई है। मैं उनको बताना चाहता हूं कि जब बच्चा थोड़ा बड़ा हो जाता है तो उसकी डिलीवरी होती है, भ्रूण हत्या नहीं। आप किसी भी तरह हमें रोक नहीं पाओगे। सुनिए अनुराग ढांडा ने क्या कुछ कहा।
मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि कुछ ताकतों ने ये कोशिश की कि हरियाणा की राजनीति में नवजीवन लेकर के आई aam aadmi party की भ्रूण हत्या कर दी जाए, क्योंकि उनको पता था कि अगर कुरुक्षेत्र की सीट aam aadmi party जीतती है तो उसके बाद ऐसा तूफान आएगा जिसमें ये पुराने राजनीतिक दल उड़ जाएंगे। इसलिए aam aadmi party की भ्रूण हत्या की साजिश की गई कुरुक्षेत्र के अंदर। लेकिन मैं उनको ये बताना चाहता हूं, जब बच्चा एक स्टेज से आगे निकल जाता है और गर्भ के अंदर जब वो बड़ा स्वरूप ले लेता है तो भ्रूण हत्या संभव नहीं होती, फिर डिलीवरी होती है। तो aam aadmi party अब अस्तित्व में आ चुकी है और जिसको आम आदमी चाहता है उसको आप पूरी ताकत, सारी साजिशें लगा के भी रोक नहीं पाओगे। हम आम आदमी की पसंद है, आम लोगों की पसंद है, इसलिए हरियाणा की राजनीति के फलक पर आने वाले दिनों में छाने वाले हैं। और जो साजिशें कुरुक्षेत्र सीट के ऊपर की गई, हमने तो अभी तक पूरे हरियाणा स्टेट का हम रिव्यू करेंगे, सारे कार्यकर्ताओं को बुलाएंगे, तब उसमें असली वजहें, असली पॉइंट्स हम निकाल के दे सकते हैं। लेकिन जो लोगों का फीडबैक आ रहा है, जो लोग हमें बता रहे हैं, लोकल स्थानीय लोग बता रहे हैं, हमारे कार्यकर्ता बता रहे हैं, Congress के कार्यकर्ता हमें फोन कर करके बता रहे हैं, वो संदेह पैदा करता है, कुछ सवाल खड़े करता है जो मैं आपके समक्ष छोड़ के जा रहा हूं, जो लोगों के बीच में छोड़ के जा रहा हूं, कि ये यकीन करना संभव नहीं है कि कैथल में रणदीप सुरजेवाला जी इतने बड़े नेता Congress के, राष्ट्रीय स्तर के नेता हैं, पता नहीं कहां कहां किन स्टेट्स में कहते हैं चुनाव लड़वाए हैं, प्रभारी रहे हैं। कैथल के अंदर बताते हैं कि कद्दावर नेता है, हमारा सिक्का चलता है। अपना खुद का चुनाव 500-700 वोट से शायद वो पिछली बार विधानसभा में रह गए थे, मुश्किल परिस्थितियों में, जब वो जींद से हार के आए थे बुरी तरह से तीसरे नंबर पे रह के, समझ आता है कि 500-700 वोट से वो रह गए थे। लेकिन ये समझ नहीं आता कि वो अपने चुनाव में पिछली बार 500-700 वोट से रह गए थे, उसके बाद बीजेपी के खिलाफ इतनी एंटी वेव भी चल रही है, उसके बावजूद कैथल के पूरे कैंपेन का प्रतिनिधित्व करने वाले रणदीप सुरजेवाला जी के इलाके में 17,000 वोट से पीछे कैसे रह गए हम लोग, गठबंधन पीछे कैसे रह गया? ये बात समझ में नहीं आती। ये सवाल हमारे भी मन में है, इसके ऊपर हम चर्चा करेंगे, इसके ऊपर हम अपनी बैठक में भी चर्चा करेंगे।
बता दें, दो दिन पहले दिल्ली सरकार के मंत्री gopal rai ने भी साफ किया था कि दिल्ली विधानसभा के लिए कोई गठबंधन नहीं बना है और aam aadmi party दिल्ली में अकेले दम पर विधानसभा चुनाव लड़ेगी। ऐसे तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News. शुक्रिया।